नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। मैं acharyaaekdev, मैं आपको राहु और केतु का राशि परिवर्तन सभी लग्नों पे मैं बताने वाला था, जो अभी तक मैंने मेष लग्न से लेकर के कन्या लग्न तक का मैं बता चुका हूँ। आज जो है मैं बताने जा रहा हूँ तुला लग्न वाले, तुला राशि और वृश्चिक लग्न वृश्चिक राशि और धनु लग्न धनु राशि वाले के लिए। तो विषय पे जाने से पहले अगर आप चैनल को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को अच्छा लगे तो आप अपने मित्रों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्शक पहुंच सके चैनल पे, ताकि मेरा भी हौसला बढ़ बढ़े और ज़्यादा दर्शक जुड़ेंगे तभी हमें भी हौसला बढ़ेगा। तो चलते हैं, राहु और केतु का राशि परिवर्तन तुला लग्न पे क्या अपना असर दिखाएंगे। राहु ही एक ऐसा ग्रह है जो कि आपको जीरो से आसमान में पहुंचा दें और आसमान से आपको पाताल भी पहुंचा दें। ये राहु महाराज ही एक ऐसे हैं। और केतु केतु छुड़ावे खेत, तो इसके लिए इसको जानना बहुत ज़रूरी है। और ये वीडियो आपको अठारह महीना तक आपको काम आएगा। जब भी कोई प्रॉब्लम आए तो ये वीडियो अपने लग्न और राशि के अनुसार से देख ले। अगर मान लिया किसी का लग्न है मेष राशि, आ, मेष राशि है और लग्न कर्क है, तो आपको कर्क राशि भी ज़्यादा इजी समझना हो, होगा, तो कर्क राशि भी देख लीजिए और मेष राशि भी देख लीजिए, तो लग्न के हिसाब से भी देख लीजिए और राशि के हिसाब से ही भी देख लीजिए, यानी दोनों राशि देख लीजिए। तो ज़्यादा वक्त ना लेते हुए विषय पर चलते हैं। Rahu Ketu का राशि परिवर्तन तुला लग्न लग्न शुक्र की मूल त्रिकोण राशि होती है और राहु शुक्र शनि बुध ये बहुत गहरी मित्रता रहता है और शुक्र शनि बुध इस लग्न के त्रिकोण अधिपति होते हैं। इसीलिए Rahu Ketu अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि तुला लग्न में अपना अच्छे से अच्छा फल दे सके और अपनी पूरी मित्रता शुक्र शनि बुध से निभा सके। राहु देव आपकी जन्म कुंडली में छठे भाव में गोचर करेंगे। आपके दुश्मन जो आपके पीछे बहुत तंग कर रहे थे, राहु उनको दबा लेंगे। आपका कोई लोन अगर नहीं उतर रहा था वो अब उतरना शुरू हो जाएगा, या आप कोई लोन लेना चाहते हैं जो बहुत टाइम से अटका है, जल्दी ही आपको लोन क्लियर हो जाएगा। आपकी कोई कोर्ट कचहरी में कैसे को लेकर के दिक्कत चल रही है तो दबाव दबाव बना है, जल्दी ही वो कैसे आपके हक में आना शुरू हो जाएगा। आपको अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए धन की ज़रूरत है, आपको आसानी से मदद मिल जाएगी। परिवार की ज़रूरत आप पूरी कर पाएंगे। धन आपके पास अच्छा आएगा, कोई समस्या नहीं आएगी। थोड़ा आपका पेट खराब रह सकता है और साथ में थकान ज़्यादा महसूस कर सकते हैं। इसके अलावा मुझे कोई बड़ी समस्या राहु के गोचर में नहीं दिख रही है। अब है केतु महाराज क्या देंगे फल। केतु महाराज आपके जन्म कुंडली में बारहवें भाव में गोचर करेगा। आपकी धार्मिक यात्रा होगी। आप दान धर्म में बहुत रुचि लेंगे क्योंकि बुध जन्म कुंडली में भाग्य भाव के अधिपति भी है और उनकी मूल त्रिकोण राशि बारहवें भाव में है, इसीलिए बुध का अच्छा प्रभाव इस राशि में भी होता है। आपकी विदेश यात्रा हो सकती है या आपके घूमने के लिए विदेश जाने का मौका भी मिल सकता है। आपका इस समय पैर पैर घर में कम और बाहर ज़्यादा टिकेगा। आपको इस समय बाहरी क्षेत्र से लाभ भी होगा। हो सकता है इस समय आपको खर्च बहुत बढ़ जाए, लेकिन आपका पैसा जहां भी खर्च होगा अच्छी चीज पर और धर्म कर्म पर ही उपयोग होगा। आपका मन धर्म कर्म में इस समय बहुत लगेगा। कल हम वृश्चिक लग्न पर चर्चा करेंगे। राहु के <clears throat> वृश्चिक राशि का भी आज ही हम बता रहे हैं। वृश्चिक राशि वाले के बारे में मैं बता रहा हूँ। वृश्चिक लग्न वाले मंगल का लग्न और राहु मंगल से शत्रु भाव रखता है, इसीलिए राहु की मंगल से नहीं निभती राहु जन्म कुंडली के पांचवें भाव में गोचर करेगा। राहु शिक्षा में भटकाव दे सकता है। शिक्षा में पहले से ही कमजोर है, उनको इस समय अपनी शिक्षा पर पूरा ध्यान देना चाहिए, नहीं तो आगे जाकर आपको बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। हो सकता है इस समय आपकी किसी से प्रेम हो जाए, लेकिन अगर ऐसा होता है और आप एक विद्यार्थी भी हो तो आपकी शिक्षा में इस इस कारण भटकाव आ सकता है और आप भटक सकते हो। जिसको इस समय प्रेम विवाह करना है, राहु उनको दिमाग से खेलेगा और परिवार की सहमति के बिना ही कोर्ट मैरिज या आर्य समाज विवाह करवा देगा। इस समय आपको किसी प्रेम जाल में फंसकर राहु धोखे का शिकार भी भी बना देगा और ऐसा देखा भी गया है। पंचम में राहु पंचमेश गुरु छठे हो, हो तो प्रेम के चक्कर में बंधन बन जाने से शादी से पहले गर्भवती हो जाती है और फिर भी वो दावा दवा का सहारा लेकर उनको गिरा देती है, गर्भपात करवा लेती है। ऐसे भी राहु कई चीज अचानक और लांछन देने का प्रयास करता है। संभल कर रहें, बच्चों को की तरह से कोई ना कोई चिंता रहेगी और आपके बच्चों की शिक्षा को लेकर आप भी परेशान रहेंगे। जिसका यह लग्न है और यह समय समय भाग्य के भरोसे न रहें, अपनी मेहनत पर ध्यान दें, गुस्सा ना करें और सबका इज्जत दे, अपने काम से काम रखें। केतु, अब केतु देव आप वृश्चिक राशि वृश्चिक लग्न वाले के लिए अब केतु देव क्या फल देंगे? केतु आपके लाभ स्थान में रहेगा, कारोबार में फायदा होगा, आपकी मेहनत का फल आपको मिलेगा। जो नौकरी पैसा है उसको नई नौकरी मिलेगी और लाभ होगा। लेकिन इस समय आपके बड़े भाई बहन के साथ संबंध यह खराब करा सकता है। आपकी मेहनत आपको आत्मविश्वास में गजब की वृद्धि होगी, आपकी प्रतिभा चमकेगी। इस समय आप जो काम अपने हाथ में लेंगे उसको पूरा करेंगे, धन बढ़ेगा, आप आपका आपका पास और जुड़ेगा भी अच्छा। लेकिन स्वास्थ्य से संबंधित केतु बार बार परेशानी देगा। मूत्र स्थान में जलन होना, पत्थरी की शिकायत, साथ में बार बार बुखार आना, कोई इन्फेक्शन का तंग करना, इसका ध्यान रखें। अगर आपकी राहु की दशा है, दशा अंतरदशा या प्रत्यंतर दशा है तो परेशानी रहेगी। अगर केतु की है तो धन के मामले में अच्छा योग्य है। अब धनु लग्न धनु राशि वाले आपके लिए ये राहु क्या लेकर के आए हैं 30 अक्टूबर से। तो धनु लग्न के स्वामी गुरु बृहस्पति होते हैं और राहु बृहस्पति के साथ सम व्यवहार रखते हैं, ना अच्छा ना बुरा। राहु देव जन्म कुंडली के चौथे भाव पर गोचर करेंगे। इस समय आपके मन में लालच आएगा और आप सोचेंगे अपना फायदा मैं कैसे ज़्यादा से ज़्यादा ले सकता हूँ। जान जनता का समर्थन पाने के लिए इस समय आप गलत हथकंडे अपना सकते हैं। आपकी सेहत थोड़ी बहुत इस समय खराब रहेगी, लेकिन दवा दवाई टाइम पर लेंगे लेंगे ने से वो ठीक हो जाएगी। आपकी पीठ पीछे इस समय बहुत बुराई भी होगी और आप किसी बदनामी या कलंक का शिकार भी हो सकते हैं, इसीलिए ध्यान रखें। अगर कोई ज़मीन आप खरीदना चाहते हैं तो पहले उसके पेपर चेक कर लें, कहीं ऐसा ना हो आपको साथ धोखा हो जाए। कोई वाहन सुख साधन में इस समय ज़्यादा पैसा खर्च करना ठीक नहीं है। ठीक है, अपनी बचत पर ही ध्यान दें। आप इस समय अपनी बात अपने तक ही रखें, किसी के साथ उसको साझा न करें। धनु राशि वाले, धनु लग्न वाले, अगर कोई आप काम करना चाहते हैं, कोई बिजनेस करना चाहते हैं या कहीं से आपको कुछ फायदा होने वाला है, तो जब तक आपके हाथ में ना आ जाए तब तक आप किसी दूसरे के पास शेयर मत कीजिए, किसी को मत बताइए, नहीं तो काम बीच में ही अटक जाएगा। अब केतु देव आपको क्या दे रहे हैं? केतु देव आपके जन्म कुंडली के 10वें भाव में गोचर करेगा। नौकरी पैसा, लोग आप अपने बॉस के साथ संबंध सही रखे, नहीं तो नौकरी खतरे में आ सकती है। आपकी चुगली होगी और आपकी शिकायत आपके अधिकारी के पास पहुंचेगी। आपके अपने मित्र आपके साथ गलत व्यवहार करेंगे, इसीलिए इस समय आप अपनी नौकरी पर फोकस करें और किसी के काम में अपनी टांग न डालें, आपका कारोबार ठीक रहेगा रहेगा। मैं यह नहीं कहता कोई बहुत नुकसान होगा और ना फायदा, आपका काम चलता रहेगा, लेकिन कोई ना कोई सरदर्दी आपके काम में बनी रहेगी। खास तौर आपकी लेबर आपको बहुत परेशान करेगी, जिसकी वजह से आपका मन परेशान रहेगा। परिवार से आपकी बहसबाजी होना इस समय आम बात होगी और आपका मन इस समय कम बोलने ही करेगा। धन जुड़ना इस समय थोड़ा ठीक कठिन लगेगा आपको। अब अब जो है धनु लग्न तक का हो गया, मेष से लेके धनु लग्न तक का हो गया। अब जो है एक एपिसोड जो बनेगा उसमें मकर लग्न और कुंभ लग्न और मीन लग्न का। उसके बाद जो है हम अक्टूबर के महीने किस राशि को क्या मिलने वाला है वो हम बताएंगे इसी मंथ में। अभी एक एपिसोड ये बन जाए, उसके बाद आपको ये बना अक्टूबर का मंथ का अपलोड होने लगेगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को शेयर कीजिए। और और आप सभी को आज का दिन मंगलमय हो। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए और मस्त रहिए और दूसरे को भी खुश रखिए। राधे राधे।